हत्यारों को फांसी देने की बात कर रहे हैं। कुछ देर में ही उनके शव का दाह संस्कार किया जाएगा। यहाँ पर श्रद्धांजलि कार्यक्रम, यहाँ पर अभी भी देखो लोग जो है वो लगातार हत्यारों की गिरफ्तार करने की और गोली मारने की बात कर रहे हैं कि उनका एनकाउंटर किया जाए। लोग उनके अंतिम दर्शनों के लिए यहाँ पर खड़े हैं।
Sukhdev Gogamedi murder, तीन पत्नी तीन खुलासे। करणी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi हत्याकांड ने राजस्थान के साथ साथ पूरे देश में हड़कंप मचाया हुआ है। पांच दिसंबर को sukhdev singh gogamedi को नौ गोलियां मारी गईं, जबकि उनके साथ मौजूद नवीन शेखावत को सात गोलियां लगी थी।
sukhdev singh gogamedi को न्याय तभी मिलेगा जब उनके हत्यारों को फांसी मिलेगी या उनका एनकाउंटर होगा।
लेकिन अब sukhdev singh gogamedi की हत्या से जुड़े कुछ ऐसे खुलासे हो रहे हैं जो हैरान करने वाले हैं। हैरानी की बात तो यह है कि sukhdev singh gogamedi की हत्या पर उनकी तीन पत्नियां अलग अलग शक जताकर दावे कर रही हैं। सुखदेव की तीन पत्नियों में से दो पत्नियां खुलकर मीडिया के सामने आ चुकी हैं, जबकि तीसरी पत्नी पर्दे के पीछे से मर्डर को लेकर कुछ अलग दावे कर रही हैं। पहले आप ये जान लीजिए सुखदेव की तीन पत्नियों के नाम क्या हैं और दूसरे और तीसरे नंबर की पत्नियों के नाम क्या हैं। दावों के मुताबिक sukhdev singh gogamedi की पहली पत्नी का नाम शकुंतला बेनीवाल है। शकुंतला बेनीवाल गोगामेड़ी गांव में रहती हैं। सुखदेव की पहली पत्नी शकुंतला ने मीडिया से दूरी बना रखी है, तो मर्डर को लेकर कई दावे उनकी तरफ से किए जा रहे हैं। सुखदेव की दूसरी पत्नी शीला शेखावत हैं, जो भादरा में रहती हैं और सुखदेव की राजनीतिक विरासत पर अपना दावा ठोंक चुकी हैं। जबकि सुखदेव की तीसरी पत्नी सपना सोनी है, जो सुखदेव गोगामेड़ी के साथ जयपुर में उनके साथ रहती थी, जहां पर सुखदेव की हत्या हुई है। सुखदेव की तीसरी पत्नी सपना सोनी हत्या के पीछे किसी करीबी के हाथ होने पर शक जता रही हैं।
ग्यारह साल से मैं उनके साथ इसी मकान में हूँ और यहीं हम दोनों साथ में रहते थे। जितना विश्वास उनको मुझ पे था, जितना वक्त उन्होंने मेरे साथ गुजारा है, जितना मैं उनके बारे में जानती हूँ, कोई नहीं जानता। ये हर चीज़ का, हर बात का प्रूफ मेरे पास है।
राजस्थान में sukhdev singh gogamedi की हत्या के बाद से ही पूरे राजस्थान और राजपूत समाज में आक्रोश है। वहीं खुद को गोगामेड़ी की दूसरी पत्नी बताने वाली सपना सोनी एक के बाद एक खुलासे कर रही हैं। सपना सोनी का दावा है कि जिस कमरे में जिस वक्त सुखदेव सिंह की हत्या की गई थी, उस वक्त किसी जमीन विवाद को लेकर सुखदेव फोन पर बात कर रहे थे।
सी सी टी वी फुटेज में भी साफ देखा जा सकता है कि जैसे ही सुखदेव मोबाइल पर बात करना शुरू करते हैं, शूटर Rohit Rathore और Nitin Fauzi दनादन गोलियां सुखदेव और नवीन शेखावत पर चला देते हैं। जबकि जयपुर के पुलिस कमिश्नर के मुताबिक तीन शूटर सुखदेव सिंह को मारने के लिए उनके घर पहुंचे थे। इनमें से एक शूटर जिसका नाम नवीन शेखावत था, जो क्रॉस फायरिंग में मारा गया। वहीं सपना का दावा है कि नवीन शेखावत दस दिन पहले भी आया था। वो शूटर था या नहीं, लेकिन सपना के मुताबिक किसी करीबी ने ही सुखदेव की हत्या करवाई है। वहीं सुखदेव की दूसरी बीवी शीला शेखावत का साफ कहना है कि वो किसी नवीन शेखावत को नहीं जानती थी। आप नवीन शेखावत को लेकर सुखदेव की दूसरी और तीसरी दोनों पत्नियों के बयानों को गौर से सुनिए।
तो यहाँ कैमरा है, उनकी सब सीडी मैंने बना के रख रखी है, मुझे सब पता था कभी ना कभी कुछ ना कुछ, क्योंकि ये बताते रहते थे कि मेरे को हमेशा हमले की ऐसे कुछ ना कुछ बताते रहते थे कि मुझे आज यहाँ से धमकी मिली है, मुझे मार सकते हैं, या आज यहाँ से धमकी मिल रही है मुझे, कभी मुझे कुछ कुछ भी हो सकता है, ये हमेशा यही बात बोलते थे। एक बात और इन्होंने मुझे ये और बोला था कि मेरी लाश पे भी लोग राजनीति करेंगे।
जो नवीन शेखावत जो लेकर गया था उन लोगों को, शूटरों को, क्या आप जानते हैं उसे?
नहीं सर, मैं नहीं जानती। मैं जयपुर में लगभग पाँच दस जने हैं जो रोज़ाना रूटीन में आते थे, उन्हीं को जानती थी, अदरवाइज नहीं जानती थी। ये नाम मेरे सामने तो पहली बार ही आया है। नहीं हो सकता है, होने को तो कुछ भी हो सकता है। होने को तो आप ये बताओ ना, घर में घुस गए वो लोग तो कुछ तो था ही, कोई ना कोई कड़ी जुड़ के तो वहाँ तक पहुँची ही है, ऐसे तो पहुँचने की उनकी हिम्मत भी नहीं थी।
हम्म।
खुद को सुखदेव गोगामेडी की पत्नी बता रही सपना सोनी का दावा है कि गोगामेडी के जयपुर आवास पर लगे सी सी टी वी कैमरों के फुटेज की वही मॉनिटरिंग करती थी। उसके पास तमाम वो रिकॉर्डिंग है जिसमें सुखदेव गोगामेडी से कौन कब जयपुर आवास पर मिला, किसने क्या धमकी दी। ऐसे में अब सपना सोनी पुलिस के लिए इस केस में जांच में अहम कड़ी साबित हो सकती है।
sukhdev singh gogamedi की दोनों पत्नियों की तस्वीरें साथ साथ देखिए। पहली तस्वीर में सुखदेव की दूसरी पत्नी शीला शेखावत हैं, जबकि दूसरी तस्वीर में सुखदेव की तीसरी पत्नी सपना सोनी है। सपना जहां सुखदेव के मर्डर में किसी करीबी का हाथ बता रही हैं, तो वहीं शीला का दावा है कि वो सुखदेव की तीसरी पत्नी को नहीं जानती हैं। हैरानी की बात तो यह है कि सुखदेव काफी वक्त से अपनी तीसरी पत्नी सपना सोनी के साथ जयपुर वाले घर में रह रहे थे, जहां पांच दिसंबर को उनकी हत्या हुई। तो फिर सुखदेव की दूसरी पत्नी शीला शेखावत ये क्यों कह रही हैं कि वो किसी सपना को नहीं जानती?
वहाँ पर भी उनके घर में भी एक महिला है जिन्होंने पूरा ये बयान दिया था कि उनके घर में सी सी टी वी कैमरा footage वगैरह लगे हैं। आप जानते हैं वहाँ पर किसी को?
नहीं सर, ऐसी तो कोई महिला मैंने तो नहीं सुनी।
हम्म।
और ना ही कोई थी।
सपना जी को जानते हैं आप वहाँ पर?
नहीं सर, मैं नहीं जानती।
जिस दिन वो तीन बंदे आए थे हत्यारे, उस दिन भी मैं चेक मैं करके आई थी। तो सुखदेव जी मुझे बोल के सीढ़ी से नीचे उतर गए, इधर आके बैठ गए। वो तो उनके जो हत्यारे आए थे उनके पास वहाँ बैठ गए। मैं मेरे रूम में रूम में जाने से पहले मैं गई थी सी सी टी वी कैमरे देखने, चेक करने कि कौन आया है, क्योंकि मेरे को ऐसे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। मैंने आपको बताया ना, मुझे सही नहीं लग रहा था। तो सुखदेव जी तो यहाँ जो है वो बैठे थे, मेरे पति। वो जो एक और आया था जिसकी डेथ हो गई थी वो यहाँ बैठा था, वो दोनों यहाँ बैठे थे। तो जो शूटर थे वो दोनों यहाँ थे, जो एक साथ में आया था वो यहाँ था।
जो शूटर नवीन शेखावत।
हाँ, मैं नाम नहीं जानती।
सपना सोनी का दावा है कि नवीन शेखावत दस दिन पहले भी आया था और उस दिन जब वो शूटरों के साथ पहुंचा था तो पहले फोन पर उसने सुखदेव गोगामेड़ी की किसी से बात करवाई और फिर सुखदेव गोगामेड़ी जब अपना मैसेज चेक कर रहे थे तब शूटरों ने उसे गोलियों से भून दिया। अब सवाल यह है कि आखिर नवीन शेखावत ने सुखदेव गोगामेड़ी की किससे बात करवाई? क्या वो रोहित गोदारा था जिससे बात कराई? ये पुलिस जांच का विषय है।
sukhdev singh gogamedi की हत्या के वक्त अगर तीन पत्नियों की बात करें तो सिर्फ सपना सोनी ही मौके पर मौजूद थी, जिन्होंने हत्या के बाद हत्यारों को भागते हुए देखा था। सुखदेव की हत्या की जिम्मेदारी लेने वाले गैंगस्टर रोहित गोदारा पर भी सुखदेव की पत्नियों के अलग अलग बयान हैं। शीला शेखावत रोहित गोदारा के बारे में कुछ नहीं जानने का दावा कर रही हैं, जबकि सुखदेव की तीसरी पत्नी सपना सोनी साफ कह रही हैं कि रोहित गोदारा के दावे पर उन्हें शक है। रोहित के अलावा कोई और करीबी हत्या में शामिल हो सकता है।
काफ़ी सारे गैंगस्टर जैसे रोहित गोदारा ने अपनी जिम्मेवारी ली है, लगातार वो बयान दे रहा है कि उनके खिलाफ वो रहते थे और इसी वजह से उन्होंने इस पूरी कांड को अंजाम दिया है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मेरे को इस बारे में पता भी नहीं है और ना ही मैं रोहित भोहित जो भी है इनको नहीं जानती मैं।
अगर उन्होंने जिम्मेदारी ली है, वो खुद सामने आए हैं, लाइव बिल्कुल सामने आए हैं, तो हो भी सकता है।
तो फेसबुक पोस्ट किया उन्होंने।
पोस्ट से क्या पता सर कि वो अपने को क्या पता कि वो उनकी प्रोफाइल जो है वो खुद की है, क्या पता किसी और ने बना रखी हो। साजिश भी तो हो सकती है ना कि एक चिंटी ने किसी ने मारा है और अपने हाथी पे शक कर रहे हैं। हो जाता है सर ऐसा कि अपना ही कोई निजी हो कि जिसने ये काम कर दिया कि नाम उन पे ही आएगा। जो सी सी टी वी कैमरे है सिर्फ मैं ही चेक करती थी हमेशा। वो आने जाने वाले को सबको बोलते थे कि एक सपना ही है जो ऊपर बैठी है, जितने गार्ड मेरी सुरक्षा कर रहे हैं उतनी सुरक्षा वो भी मेरी कर रही है।
sukhdev singh gogamedi के हत्यारे अभी भी पुलिस की गिरफ्त से दूर हैं। इधर गैंगस्टर रोहित गोदारा की नई पोस्ट सामने आई है जिसमें उसने अंदेशा जताया है कि उसका एनकाउंटर हो सकता है। हैरानी की बात तो यह है कि इसी गैंगस्टर रोहित गोदारा ने एक पोस्ट के जरिए दावा किया था कि उसने ही sukhdev singh gogamedi की हत्या करवाई है। अब सवाल उठता है, क्या गैंगस्टर रोहित गोदारा को अपने एनकाउंटर की कोई खुफिया जानकारी मिली है या फिर वो जानबूझकर ऐसे दावे कर रहा है?
इधर सुखदेव सिंह गोगामेड़ी पर अगर राजपूत समाज का खुला समर्थन किसी को मिल रहा है तो वो हैं सुखदेव सिंह की दूसरी पत्नी शीला शेखावत, जो राजपूत समाज से आती हैं। दावा किया जा रहा है कि सपना सोनी और शकुंतला के गैर राजपूत होने और शीला के राजपूत होने से करणी सेना का एक गुट शीला को आगे कर रहा है। उसकी वजह यह है कि शीला राजपूत हैं, बाकी दोनों गैर राजपूत। इसीलिए अब शीला राजपूत ने बहत्तर घंटे का अल्टीमेटम पुलिस प्रशासन को दिया है कि दोनों हत्यारों का एनकाउंटर करो और मुझे उनकी लाश दिखाओ।
मेरे को तो बहत्तर घंटे का टाइम दिया है सर। बहत्तर घंटे के अंदर कुछ होता है तो ठीक है, नहीं होता तो मैंने मेरे करनी सैनिक पूरे अलर्ट पे रख रखे हैं, चाहे तो आप पता भी कर लेना। फिर जो होगा वो सरकार जाने और मेरे करनी सैनिक जाने, मेरे भाई जाने, जिनको मैंने राखी बांधी है वो भाई जाने कि अपनी बहन के साथ कैसे इंसाफ दिलाना है और कैसे क्या करना है।
जयपुर में हुए सुखदेव सिंह मर्डर केस में नया ट्विस्ट सामने आया है। राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव सिंह की हत्या के बाद अब उनकी विरासत को लेकर विवाद शुरू हो गया है और इस विवाद की शुरुआत हुई है सुखदेव सिंह की पत्नी के बयान के बाद। सुखदेव सिंह की पत्नी शीला शेखावत ने कहा है कि वो अब राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना की कमान संभालेंगी।
बिल्कुल संभालूंगी सर। मेरे पति ने मुझे, मैं जब शादी करवा के आई थी तो मैं सत्रह अठारह साल की थी, तो उस टाइम से लेकर आज तक मेरे पति ने मुझे तैयार किया है। मतलब खुद थे ना, वैसे ही मेरा कलेजा भी उन्होंने बनाया है। तो मैं पीछे हटने वालों में से तो हूँ नहीं, इंसाफ तो मैं लेके ही रहूँगी। इसके लिए तो चाहे मुझे ज़मीन आसमान एक कर देना पड़े, मैं इंसाफ लूँगी।
लेकिन विवाद अब सुखदेव सिंह की तीन पत्नियों के बीच है, क्योंकि दावा किया जा रहा है कि सुखदेव सिंह ने तीन तीन शादियां की थी। फिलहाल ये साफ नहीं है कि राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना की विरासत पर असली हकदार कौन होगा। अभी तक कम ही लोग ये जानते थे कि सुखदेव सिंह की तीन तीन पत्नियां हैं, लेकिन यह भी सच है कि जब तक हत्यारे पकड़े नहीं जाएंगे तब तक जयपुर हत्याकांड पूरे राजस्थान में कोहराम मचाता रहेगा।